banka जिला के panjwara थाना क्षेत्र के सबलपुर गांव में गुरुवार की देर रात एक महिला की संदेहास्पद परिस्थितियों में मौत हो गई। वहीं उसके मौत के बाद उनके परिजन घर छोड़कर फरार हो गए। जब शुक्रवार सुबह ग्रामीणों को इस बात का अंदेशा हुआ तो उन्होंने panjwara थाने की पुलिस को इस बात की सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर उसे पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया। मृतक महिला राखी देवी सबलपुर निवासी मुन्ना भगत की पत्नी है और उनकी दो बेटियां भी हैं। वहीं घटना को लेकर ग्रामीण तरह तरह की बातें कह रहे हैं, जिसमें महिला को खाने में जहर देकर मारने, वहीं कुछ अन्य लोगों के द्वारा महिला के सांप के काटने से मौत होने की बातें की जा रही है। वहीं पुलिस ने सबको पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट से मौत की गुत्थी सुलझने की उम्मीद है।
क्या नाम हुआ आपका?
उमेश प्रसाद सर।
आप, जिसकी मौत हुई है वो आपकी कौन है?
ताली लगी।
क्या हुआ और घटना की कैसे जानकारी आपको मिली?
ये रात नौ बजे रात को हमको बोला सांप काट ली खाना बनाते समय।
कौन बोला ये?
ये मैंने इसका हलवा दुल्हा को बम बम शंकर भगत।
अच्छा, क्या नाम है उसका? अच्छा, उसके बाद?
उनका हम गोड्डा ले, ले जा रहे हैं, बीच रास्ता में मौत हो गया।
banka जिला के katoriya थाना क्षेत्र के कठोन गांव में वज्रपात की चपेट में आने से एक महिला की मौत हो गई। बता दें कि बिहार में भारी बारिश और वज्रपात की चपेट में आने से 300 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। जिले के katoriya प्रखंड के कठोन गांव में वज्रपात की चपेट में आने से शुक्रवार को एक महिला की मौत हो गई। महिला का नाम सीता देवी है। मृतका के परिजन ने बताया कि कठौन गांव के कालीचरण ठाकुर की पत्नी उनचालीस वर्षीय सीता देवी शुक्रवार की दोपहर गांव के ही समीप बहने वाले नदी के किनारे खेतों में धान की रोपनी कर रही थी। इसी दौरान तेज गर्जन के साथ जोरदार बारिश होने लगी। बारिश के दौरान वज्रपात भी हुआ, जिसकी चपेट में आने से सीता देवी बुरी तरह झुलस गई, जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई। हालांकि स्थानीय लोगों ने मृतक सीता देवी को घायल समझकर पास के रेफरल अस्पताल ले गए, लेकिन वहां जांच के बाद डॉक्टर रविंद्र कुमार ने उसे मृत घोषित कर दिया। इस हादसे के बाद कालीचरण ठाकुर के घर में शोक का माहौल है। इस घटना के बाद परिवार की महिला और बच्चों का रो रो कर बुरा हाल है। banka जिला के amarpur बाजार में अचानक हुई कोरोना विस्फोट से जहां एक तरफ दर्जन भर पुलिसकर्मी समेत दो दर्जन शहरवासी कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं, तो वहीं दूसरी तरफ क्षेत्र के बालू माफिया सक्रिय हो गए हैं। बालू माफिया क्षेत्र के चोकर, मादाचक, बिरमा सहित अन्य घाटों से धड़ल्ले से बालू उठाव करने में जुट गए हैं। पुलिस कर्मियों के संक्रमित हो जाने की वजह से कई पुलिसकर्मी banka में आइसोलेट हैं, जिसके कारण विधि व्यवस्था पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गई है। फिर भी amarpur थानाध्यक्ष कुमार सन्नी माफियाओं पर नकेल कसने पर कोई कसर नहीं छोड़ रहे। इसी कड़ी में शुक्रवार की सुबह थानाध्यक्ष के नेतृत्व में की गई छापेमारी अभियान के तहत क्षेत्र के कुल्हड़िया बिरमा मुख्य मार्ग पर बालू लदी एक पिकअप एवं एक ट्रैक्टर को जब्त करते हुए थाना परिसर लाया गया। हालांकि पुलिस वाहन को देखते ही चालक अपनी वाहन छोड़कर फरार हो गया। छापेमारी अभियान में थानाध्यक्ष के साथ अन्य पुलिसकर्मी मौजूद थे।
मामले को लेकर थाना अध्यक्ष ने बताया कि amarpur थाने में पदस्थापित एक सहायक वन निरीक्षक बीके तिवारी की मौत के बाद सभी पुलिस कर्मियों का कोरोना जांच कराया गया था, जिसमें दो दरोगा समेत आठ पुलिसकर्मी कोरोना वायरस से संक्रमित पाए गए हैं। सभी संक्रमित पुलिसकर्मियों को banka आइसोलेशन सेंटर में आइसोलेट किया गया है, जिसके कारण गश्ती एवं रात्रि गश्ती में थोड़ी परेशानी हो रही है। परेशानियों को देखते हुए एवं पुलिस कर्मियों का हौसला बुलंद करने को लेकर मैं स्वयं गश्ती दल के साथ चल रहा हूं। सूचना मिली कि बिरमा घाटों से बालू उठाव किया जा रहा है। सूचना मिलते ही कुल्हड़िया चौक के समीप छापेमारी अभियान चलाया गया। तभी मौलाना चक की ओर से आ रहे वाहनों को रोकने का इशारा किया गया, लेकिन वाहन चालक अपनी वाहनों को छोड़कर फरार हो गए। हालांकि सिपाही निखिल के साथ वाहन चालकों को खदेड़ा गया, लेकिन वाहन चालक फरार होने में कामयाब हो गए। उन्होंने बताया सभी अवैध घाटों पर छापेमारी की जा रही है। बालू माफिया को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। जब्त वाहनों एवं मालिक व चालक पर खनन अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज करने की कार्रवाई की जा रही है। banka के Rajoun प्रखंड अंतर्गत चिलकावर असोता पंचायत के डुमरिया गांव में शौचालय निर्माण के लिए खोदे गए गड्ढे में गिरकर गुरुवार को एक मासूम बच्चे की मौत हो गई। घटना के बाद परिजनों में कोहराम मच गया। जानकारी के अनुसार डुमरिया निवासी पिंकी देवी का तीन वर्षीय पुत्र आकाश कुमार खेलने के क्रम में शौचालय की खुली टंकी में गिर गया। इसके बाद साथ में खेल रहे बच्चे चिल्लाने लगे। यह आवाज सुनकर स्थानीय लोग मौके पर पहुंचे तो देखा कि बच्चा गड्ढे में गिरा था। इसके बाद स्थानीय लोगों ने आनन फानन में उसे बाहर निकाला, तब तक बच्चे की मौत हो चुकी थी। बताया जा रहा है कि घटना के समय मृत बच्चे के परिजन घर के बाहर थे। घटना की सूचना मिलते ही मृत बच्चे के पिता मां पिंकी देवी एवं अन्य परिजन घर पहुंचते ही दहाड़ मारकर सभी रोने लगे। इस संदर्भ में पुलिस इंस्पेक्टर राजेश कुमार ने बताया कि घर के समीप में आधा अधूरा शौचालय का टंकी बनाने के लिए गड्ढे की खुदाई की गई थी। इसी दौरान खेलने के क्रम में गड्ढे में गिरने से बच्चे की मौत हो गई। banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के नूरगंज फतेहपुर गांव में शुक्रवार के दिन आई बारिश के दौरान हुई वज्रपात की चपेट में आने से एक 25 वर्षीय युवक जख्मी हो गया। जख्मी के परिजन ने आनन फानन में जख्मी युवक को प्राथमिक उपचार के लिए इंग्लिश मोड़ स्थित प्राइवेट क्लिनिक में लेकर गए, जहां डॉक्टरों ने जख्मी पवन यादव का प्राथमिक उपचार किया। मौके पर जख्मी के परिजनों ने बताया कि शुक्रवार की दोपहर गांव के बगल में स्थित गढ़ी पर धान रोपाई का कार्य कर रहे थे, तभी तेज बारिश के साथ अकस्मात ठनका गिर गया, जिसकी चपेट में आने से युवक मूर्छित होकर गिर गया, जिसे आनन फानन में परिजन इंग्लिश मोड़ स्थित प्राइवेट क्लिनिक लेकर गए, जहां डॉक्टरों के द्वारा जख्मी का प्राथमिक उपचार किया गया। मौके पर जख्मी का इलाज कर रहे डॉक्टरों ने जख्मी की स्थिति खतरे से बाहर बताई है।